Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. लोकसभा चुनाव समाप्त होते ही सीएम योगी ने अधिकारियों संग बैठक की है। लोकसभा चुनाव संपन्न हुआ, नतीजे आ गए। यूपी का जो परफॉर्मेंस है बीजेपी के लिहाज से काफ़ी ख़राब रहा। इस बार किसी ने उम्मीद नहीं की थी कि इतने कम सीटें भाजपा जीतेगी। विचार विमर्श हो रहा है, एनालिसिस किया जा रहा है कि आखिर इतना खराब परफॉर्मेंस बीजेपी का उत्तर प्रदेश में क्यों गया। इसी बीच सीएम योगी ने बड़ा एक्शन लिया, अधिकारियों संग बैठक की और निर्देश दिया कि अधिकारियों को जनता से जुड़े सभी कार्यों को निर्धारित समय सीमा के भीतर पूरा किया जाए। साथ ही चेतावनी दी कि लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। यूपी के अफसरों को सीएम योगी से डांट भी पड़ी है। बड़ी बात यहां पर यह है दोस्तों कि गुरुवार को आज मुख्यमंत्री आवास में डेढ़ घंटे तक बैठक चली। इस मीटिंग में सीएम ने कई अफसरों को तलब किया और उनके विभागीय कार्यों की समीक्षा की। बैठक के बाद सूत्रों ने दावा किया कि कुछ विभागों के प्रमुख को सीएम ने डांटा भी है। सुबह 10 बजे से लेकर साढ़े ग्यारह बजे तक चली इस बैठक में सीएम योगी ने सभी अपर मुख्य सचिव, प्रमुख सचिव, कुछ विभागों के सचिवों को तलब किया। बैठक में हर विभाग के काम की समीक्षा हुई। सीएम ने शासन के बड़े अफसरों को विभागीय कामकाज के ब्यौरा के साथ बुलाया था। सीएम ने निर्देश दिया कि जिन विभागों में रिक्तियां हैं और नियुक्तियां की जानी है वहां तत्काल अधियाचन चयन आयोगों को भेजा जाए। नियुक्ति प्रक्रिया में सरलता लाई जाए। ई अधियाचन की व्यवस्था लागू की गई है, इसका उपयोग किया जाए और नियुक्तियों के लिए अधियाचन भेजने की जो पूर्व नियमावली का सूक्ष्मता से परीक्षण कर लिया जाए। अधियाचन में कोई गलती ना हो ताकि बाद में कोई भर्ती फंसे ना। चयन आयोगों से संपर्क बनाएं, त्रुटिपूर्ण अधियाचन ना भेजें, चयन प्रक्रिया समय सीमा के अंदर पूरा करें। तो कहीं ना कहीं सीएम योगी आदित्यनाथ जी को इस बात का अंदाज़ा है कि युवा नाराज है उत्तर प्रदेश का। जिस प्रकार से रोजगार को लेकर आज युवा अपनी मांग को सरकार के सामने रख रहा है, जिस प्रकार से आंदोलन छात्र कर रहे हैं, कोई सुनने वाला नहीं। बेरोजगारी का हालत ये है कि एक छोटी सी प्राइवेट नौकरी के लिए भी भटकना पड़ रहा है उत्तर प्रदेश के युवाओं को। सीएम ने भी निर्देश दिया कि वित्तीय वर्ष 24-25 की पहली तिमाही समाप्त होने वाली है। सभी विभागों द्वारा वर्तमान बजट में प्राविधानित जो धनराशि है इसका यथोचित खर्च किया जाना सुनिश्चित किया जाए। समय से आवंटन और समय से खर्च होना चाहिए। वित्त विभाग द्वारा इसकी विभागवार समीक्षा की जाएगी। बजट आवंटन और खर्च के नियमों का सरलीकरण भी अपेक्षित है। और कहीं ना कहीं ये जो बीजेपी का खराब परफॉर्मेंस है इसका संबंध बेरोजगारी से है, रोज़गार से है, महंगाई से है। और भी बहुत सारे कारण हो सकते हैं, लेकिन रोज़गार एक बड़ा कारण है, क्योंकि पिछले काफ़ी समय से कोई भी नई भर्ती नहीं निकल रही है। यूपी ट्रिपल एस का हालत सबसे ज़्यादा ख़राब है उत्तर प्रदेश में। आज लेखपाल भर्ती वाले अभ्यर्थी भी योगी साहब से मिले और उन्होंने बताया, अपनी समस्याओं को बताया कि 25 से अधिक भर्तियां यूपी ट्रिपल एस की फंसी हुई हैं। लेखपाल भर्ती के भी चयनितों को नियुक्ति नहीं मिल पा रही है। यूपीपीएससी में आपने देखा आर ओ आर ओ का पेपर लीक हुआ, पीसीएस की परीक्षा स्थगित हुई, तमाम भर्तियाँ लटक गई। जो परीक्षाएँ इस साल होनी थी वो अगले साल होंगी। आर ओ आर ओ और पीसीएस का प्री एग्जाम ही जब इस साल के अंत तक होगा तो इसका मेंस अगले साल चला जाएगा। LT Grade की पिछली भर्ती 2018 में आई थी, छः साल बीत गए, अभी तक समकक्ष अर्हता वाला मामला हल नहीं हो पाया। बीएड का पाँच पाँच साल छः छः साल के बाद जब भर्तियां आएंगी तो हज़ारों छात्र ओवरेज हो जाएंगे, बहुत सारे लोग पढ़ाई छोड़कर कुछ और कामकाज में लग जाएंगे, तो इनका भरोसा सरकार पर कैसे बनेगा। खंड शिक्षा अधिकारी का अधियाचन यूपीएससी को प्राप्त है। दो हज़ार उन्नीस पिछली भर्ती आई थी, पाँच साल का समय बीत गया, अगली भर्ती का कुछ भी अता पता नहीं है। प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर छात्र सबसे ज़्यादा नाराज़ हैं। 2018 में पिछली भर्ती आई थी उनहत्तर हज़ार की, उसके बाद युवा परेशान है, हताश है। बीएड बीटीसी के लगातार बैचेज निकल रहे हैं, लेकिन शिक्षक भर्ती का कोई भी नामो निशान नहीं है। प्राथमिक से बीएड बाहर हुआ, जिससे बीएड नाराज़ हुआ। बीटीसी वाले प्राथमिक में हैं तो, लेकिन जब भर्ती ही नहीं आ रही है तो एलिजिबिलिटी का मतलब ही क्या बना। सीटें कम आई हैं, सरकार अब ज़रूर इस पर विचार करेगी और उम्मीद है कि सरकार इससे सीख लेगी, नहीं तो आने वाले चुनाव में जो विधानसभा का चुनाव है इसमें बीजेपी को और बड़ा झटका लग सकता है। तो सरकार अब ज़रूर इस बारे में सोचेगी और केंद्र में भी जो सरकार बनने जा रही है एनडीए की, इसमें भी लगातार कन्फ्यूज़न बना रहेगा कि सरकार कितने दिन तक चलेगी। उम्मीद है कि सीएम साहब को यूपी के रिज़ल्ट में जो दिखा है इसका वो कारण भी समझेंगे और इस पर वो काम भी करेंगे। फ़िलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.